एक पर फिर से शुरुवात करते हैं अज अपने हम चाइल्ड पेड़ागोजी सेक्सन की कुछ इंपॉर्टेंट कॉश्चिन क्योंकि हमारे सामने कुछ एक्जाम्स बिल्कुल रेडी खड़े हुए जिसमें से एमपी टिट का ग्रेड थ्री एंड अभी अभी हाल फिलाल में होने वाला है आपका एक्जामिनेशन जिसका नाम है AWES यहने आर्मी वेलफेर एजुकेशन सुसाइटी की एक्जाम की बात कर रहे हैं तो चले चाइल्ड पेड़ागोजी सेक्शन के यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट कॉश्चन हमारे पास में है जिनको हम डिसकस करेंगे तो सबसे पहला कॉश्चन लेते हैं तो जो लीस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है सबसे कम इंपॉर्टेंट रीजन जो है चाइल्स सेंटर एजुकेशन में सबसे कम क्या है किसी भी अंतराल को संबोधित करने का निर्धार्न एन फूर्थ है मोकिश आमगरी और घ्यानकोसल तो इसमें सबसे बात की गई है कि ऐसा कौन सा रीजन है जो सबसे less important है जो सबसे less important है जो सबसे less important है ओकेशन दी लीस्ट इंपॉर्टेंट मतलब सबसे कम महत्पूर्ण कारण जो है बाल के इंदर सिक्षा में मुलियांकन करने मतलब जो मुल्यांकन में support नहीं करेगा जो बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है मुल्यांकन के लिए तो हमें यहां पर यह नहीं जानना है जैसे यहां पर देखिए है monitoring their progress towards the goals तो बिल्कुल सही बात है यह तो एक जरूरी बात है जिसके लिए मुल्यांकन किया जाता है चात्रों की सक्रिय भागीदारी जानने के लिए भी मुल्यांकन करना बहुत आवश्यक है और किसी भी अंतराल को संबोधित करने का निर्धारन किसी भी अंतराल को संबोधित करने का निर्धारन इसको क्या समझ सकते हैं मतलब कि बच्चों के सीखने में जो कमिया कहीं पर गैप साये हैं उनको मिंदर धारत करना एंड मुख्य सामगरी ज्यान और कोशल इसकी कोई जरूरत नहीं है तो यहाँ पर यह जो ऑप्सन है यह करेक्ट आंसर होगा इसकी सबसे कम जरूरत है हाँ पर तो करेक्ट आंसर हमारा यही होगा ओके चलिए कंटीनू करते हैं इसके पहले हमने जो पेपर डिसकस किया था वो पेपर नंबर वन था गलती से उसको फिरसे हम डिसकस करने लग गए थे तो आईए अब हम जो लोग बचे पुराना पेपर देखना चाहते हैं वो प्लेलिस्ट में जा करके अपने पुराने पेपर देख सकते हैं चलिए अब आंगे डिसकस करते हैं अगला पेपर तो क्वेशन नंबर वन है कि following is associated with a retardation in various expect of development इन में इसे कौन सी चीज है आंसर समझ में आ रहा है clear lower intelligences का जबाब हो सकता है because यदि हम बात करते हैं सबसे less progress की यहां पर retardation की बात की जा रहे है तो जो मंद वुद्धिता का concept है वो जुड़ा हुआ है less development के साथ चलिए अगला सवाल देखते हैं in child centered education मतलब बाल के इंदर सिक्षा what did the child has to learn should be famous question है और beard में से सबने पड़ा है just through their activities उनकी गत्वीधियों के माध्यम से judge by the scores in their test results उनके परिछा प्रणामों के अंकों से okay यह तो बिल्कुल हो नहीं सकता यह तो confirm हो गया होगा लोगों को कि यह बिल्कुल हो भी नहीं सकता है okay and just according to their ability interest देकिए word interest आ गया और child centered education बाल के इंद्रत सिच्छा में सबसे जरूरी जो बात होती वह interest की होती कि बच्ची का interest क्या है उसके accordingly बच्ची की चंटा क्या उसके accordingly बच्ची की capacity क्या है ओके योगता रुची चंटा ओके ability मतलब उसके पास योगता है उस चीज को समझ पानी की एक चुली योगता और चंटा लगबग लगबग एक जैसे हो जाते हैं and previous experiences of child और बच्चे की पुरहने experience के आधार पर ओके और अगला तो इसका आंसर तो वैसे यही लग रहा मगर फिर भी फोर्थ option पढ़ लेते हैं just according the previous experience of child बच्चे के पिछले अनभव के आधार पर तो incomplete option है यह उतना जरूई नहीं है मगर सबसे बात जरूई ability, interest and capacity तो इसमें जो ability, interest and capacity की बात कही गए यह उसके आधार पर हम यह कह सकते हैं कि इसका answer third है और है और है भी चलिए अगला question देखते हैं child-centered education typically involves बाल के इंदर सिक्षा ओम तेर पर निम्न शामिल होता है on a spot assessment तुरंत मौके पर मुल्यांकन कोई मौल्यांकन नहीं मैं बिल्कुल एगरी नहीं हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं हूँ, more summative assessment अधिक यूगात्मक मौल्यांकन, नहीं बिल्कुल नहीं, यूगात्मक मौल्यांकन का मतला भी होता है जो सत्त्र के end में होते हैं, जिसको आप ऐसे बोलते हैं, Submitive Assessment वो हुआ करते हैं, तो वो बिल्कुल बच्चों के लिए बिल्कुल favorable नहीं है. Okay, and then last है more formative assessment. जी हाँ, तो रचनात्मक मुल्यांकन को support करूँगा मैं, तो मेरे हिसाब से यह सही होना चाहिए, चली देखते हैं, और बिल्कुल सही, रचनात्मक मुल्यांकन ही बिल्कुल सही जवाब है, formative assessment ज्यादा होने पढ़ते हैं, और याद रखेगा formative assessment end में नहीं ह होते हैं, यह सिक्षण अधिगम याने teaching learning process की दोरान में कभी भी हो सकते हैं, एक class में आप बच्चे को पढ़ा रहे हो, एकदम से बच्चे को आपने उठा कर की पूछा, क्यो बटा, बताओ, भारत की capital क्या, इंडिया की capital क्या है, तो वो डेली बोलेगा, तो ये भी formative assessment मे में भी आएगा, जिसको आपन लोग क्या बोलते हैं, FA, आजकल बच्चे बोलते हैं, FA चल रहे है, FA means formative assessment, चलिए, अगली बात है, प्रगतिशील सिक्षा याने की John Dewey की education की बात कर दी गई यहापे, ओके, which of the following is the feature of progressive education, इसमें से progressive education का कौन सा feature है, पहला, instruction based solely on the prescribed test book, मतलब की instruction जो होंगे, वो निर्दिष्ट पार्थ पुस्त को के आधार पे रिया जाएंगे, instruction मतलब जो उसको पढ़ाना है निर्देश देने है, then flexibility on the topics that a student would like to learn, उन बच्चों को नम्मता दी जाएगी, जो बच्चे सीखना चाहते है, उन विश्यों पर flexible होगा system, okay, and emphasize on lifelong learning and social skill, emphasize on lifelong learning and social skill, जीवन परियंत अधिगम और समाजिक कोशल पर जोर देना, okay, and emphasize on scoring good mass in the examination, देखो भी, किसी भी प्रकार की सिक्छा का उद्देश जो है परिक्छा पर जोर देना और इच्छा में अंकों पर लाना नहीं है, okay, मगर जाउन डिवी जो प्रगतिशील सिक्छा लाए वो बच्चों के लिए लाए थे कि ऐसा education, जो नामी किया progressive, progressive मतलब आज से लेकर के अंत तक कायम रहे, okay, मतलब जो बच्चे के lifelong काम में आए, okay, so emphasize on lifelong learning, तो इसका answer 3 होना चाहिए, let's see the answer, बिल्कुल सही है, emphasize on the lifelong learning, यानि कि जीवन परियंत अधिगम और समाजी कोशल पर जो प्रदर्शन बुद्धी को निमने के द्वारा नापा जाता है, कौन-कौन सी चीज़े हैं भई, प्रदर्शन को, प्रदर्शन बुद्धी को नापने की, प्रदर्शन मतलब कोई चीज किसी चीज़ को perform कर पा रहा है, किसी चीज़ को show कर पा रहा है, तो इसको नापने का सबसे अच्छा तरीका कह रहा है, मौखिक छमता, भई मौखिक साब प्रदर्शन कैसे परकवा हो गए, मैं उझे नहीं लगता है, Comprehensive समझ यार ये छमता में नहीं आता है, Numerical Ability बिलकुल भी नहीं, ये भी छमता में नहीं आता है, Performance की, और क्या है Picture Arrangement, जी हाँ, अगर बच्चा कोई अच्छी Picture बना पा रहा है, तरीके से कुछ कर पा रहा है, इसका मतलब उसका Picture Premation बहुत अच्छा है, मतलब उसकी Picture Intelligence, Performance Intelligence जो है काफी बेहतर है, उसका जो performance intelligence है उसे हम कह सकते हैं कि वो बहतर है चलिए अब देखते हैं next question क्या है picture arrangement बिल्कुल सही answer निकल आया अगला question है कि A thing can be learnt by the study of it as a totally This statement based on which learning अध्यान से सीखा जा सकता है एक चीज को समग्रता के रूप में इसके अध्यान से सीखा जा सकता है अदलब इसका concept क्या learning as a whole Okay learning as a whole के रूप में पढ़ा जा रहा है यहां पर यह I think can be learnt by the study as it as a totally लिए तो यह कथन कि सिख्छण के सिध्धान पर आधारित है आपको यह बताना है कि यह जो कथन है यह कहां का है learning as a whole यह statement कहां का है तो आप यदी रट करके आए हैं आपको यदी रटा है आपने पढ़ा अच्छे से कि learning as a whole कि स कंडीशनिंग की बात करता है यह कौन सा सिख् क्लासिकल कंडीशनिंग तो इसका और आपको रटना पड़ेगा इसको आपको याद करना पड़ेगा कि चीजों को समगर रूप में देखा जाए ओके मतलब as a whole देखा जाए चीजों को कुछ चीजों को as a whole देखा जाए तो इसको हम बोलते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग इसको हिंदी में चिरप्रतिस्थिट अनुकूलन कहा जाता है यह बिल्कुल सही प्रानुकूलन तो क्लासिकल कंडीशनिंग ओके चली अगला दवर्ड कंसिस्टेंसी इस एस एस एड़ेट किसे है व्यक्तित उसे है मनुवरती से है बुद्धी से है प्रेना है अगर आप किसी सिस्टम के साथ सामनजस से बिठाल लेते हैं इसका मतलब आपका व्यक्तित बढ़िया है आप बहुत अच्छी अजस्ट्मेंट पावर रखते हैं ओके आप बहुत कंसिस्टेंट है मतल बहुत consistent है, मतलब एक तरीके से उसकी performance लगातार बहतर है like I can say Virat Kohli is very consistent in his scores तो Virat Kohli जो है अपने scores making में बहुत consistent है मतलब उनका जो score आ रहा है 40-50-60, 40-50-60 इससे कम नहीं आ रहा है, वो निराश नहीं करते जनता को that is called consistency है, मगर यहाँ पर उस consistency का मतलब नहीं ही कि बहुत ही regular है, okay, यहाँ पर consistency का मतलब है कि उस सामन जस्त कर पारे की नहीं कर पारे, और यह क्या है, यह personality expect है, यह personality व्यक्तित का expect है, कि यह जो है बन जाएगा आपका व्यक्तित, चलिए तो बिल्कुल सही है मेरा जवाब, आप लोगों कभी सही होगा चलिए, question number 8, काफी subtle paper लग रहा, मुझे यह अभी तक जो है, यह paper जो है, part 2 जो है, paper काफी subtle लग रहा, part 1 जो मुझे लगा था, बहुत difficult लगा था, जो आया था इस exam में MP TED का paper चल रहा है, discuss कर रहे हैं, और यह सभी exams के लिए बहुत important है, और आप हमारे टेलिग्राम में जोडने के लिए, हमारा जो channel है, उससे जोडने के लिए, let's achieve, टेलिग्राम पे जोईन कर लिजे, या उसकी link दी गई है आपको, description box पे, तो उसको भी आप लोग देख सकते हैं, चलिए the prejudice against a person on the basis of sex that person is, कि लिए क्या धार पर, यारी किसी व्यक्ती के खिलाफ हम पूर वाग्रह बना ले, पक्षपात बना ले, कि लड़किया तो कमजोर होती हैं, है ना, तो लड़किया खेलेंगी, क्या, है ना, वही दंगल पिचर वाली बात, है ना, कि लड़की है, क्या लवानी क्या करोगे, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम जेंडर स्टीरोटाइप बोलते हैं, इसको हम जेंडर आइडेंटिटी बोलते हैं, इसको हम जेंडर इस्यू बोलते हैं, ओके, देखे, बात यहाँ पर पक्षपात पी हो रही है, पक्षपात की, कि हम लड़की को जो है एक पक्षपात कर रहे हैं कि लड़की को ये काम करने नहीं दे रहे हैं और लड़की को हम दूसरा काम करने दे रहे हैं लड़के को वो काम करने दे रहे हैं मतलब जो काम में लड़की को नहीं करने दे रहे हैं, वो काम में लड़की को नहीं करने दे रहे हैं, एक तरीके से पक्षपात कर रहे हैं, पूरवाग्र है, पक्षपात, तो ये कहलाता है लेंगिक भेदभाव, याने इसको हम बोलते हैं, जेंडर बाइस, जहां हम भेदभ लेंगिक भेदभाव चलिए देन अगली बात करते हैं अगला क्वेशन देखते हैं छोटी हड़ी यानि स्टेप्स कान ओहो कितना अच्छाक सवाल दिया है दिखिए जी कि छोटी हड़ी जो होती है स्टेपीज बोलते हैं उसको यहां पे बायोजिक अटम है ये छोटी हड़ी स्टेपीज होती है हमारे सरीर की सबसे चोटी हड़ी क्या होती है स्टेपीज कान के पास होती है सबसे चोटी हड़ी स्टेपीज जो होती है वो कान में कहां होती है कान के कान के अंदर होती है कान के बाहर होती है कान के बीच में होती इन में से कोई नहीं तो अगला सवाल क्या है the last stage stage of psychological development psychological मनो समाजिक विक्यास की psychological मनो समाजिक विक्यास का अंतिम चरण ओके मैंने गलत पढ़ा है psychological तो हो जाता अपना मनो विग्यानिक बट यहां पर psychosocial है इसलिए मनो समाजिक आ रहा है तो मतलब psychosocial मतलब समाजवाद यहां पर कहीं न कहीं जुड़ा हुआ है तो psychosocial development की last stage क्या है तो psychosocial development की last stage क्या है फरस्ट है identity versus confusion सेकेंड है trust versus mistrust थर्ड है generality versus stagnation और फोर्थ है integrity versus despair हिंदी में इन भी कल को पढ़ना पढ़ेगा तो पहला है कि identity versus confusion मतलब की पहचान बनाम ब्रह्म तो कि देन trust versus mistrust अविश्वास बनाम विश्वास रोकी या विश्वास बनाम अविश्वास देन जनरे टीविटी versus stagnation तो कि जनरे टीविटी मतलब उदारता generous okay versus stagnation stagnation का मतलब एक तरीके से थहराव and integrity versus despair akhandata versus निराशा akhandata बनाम बनाम मतलब versus विरुद निराशा क्या बता रहा है psycho social development मतलब की manu samajik विकास कैसे करेंगे सवाल को इसको याद करना पड़ेगा आपको कि psycho social development का last stage क्या है तो मुझे इसका answer नहीं आता है मैं इसके answer को देखना चाहूँगा ठीक ना पहचान बनाम ब्रहम है विश्वास बनाम अविश्वास है एक बार तुक्का मार करके देखते हैं कि तुक्के में क्या होता है इसका answer trust versus mistrust उदारता बनाम ठहराओ अखंडता बनाम निराशा psychosocial चलिए कहना मेरे लिए मुश्किल है इसका answer मैं नहीं देपा रहा हूँ तो correct answer इसका देखते हैं इसका answer है integrity versus despair ओके मतलब अखंडता बनाम निराशा तो याद करिए ये एक रट्टा question है इसका answer है आपको याद करना पड़ेगा चलिए अगला the study of same children over a period of time is known as कौन सी study कहलाता है एक निर्धारित समय की अवधी के समान बच्चों के अध्यन को कौन से अध्यन के रूप में जाना जाता है मतलब एक निर्धारित समय की अवधी के लिए समान the study of same children over a period of time मतलब कि आप जो है कुछ बच्चों पर analysis कर रहे हैं कुछ बच्चों पर आप एक ही चीज़ का analysis कर रहे हैं और कुछ दिये गए समय में आप अध्यन कर रहे हैं the study of same children over a period of time निर्धारित समय की अवधी के लिए समान बच्चों के समान बच्चों के अध्यन को कौन सा अध्यन कहते हैं एक है longitudinal दूसरा है longitudinal यानि की अनुदेर्ध study अनुदेर्ध अध्यन दूसरा cross-sectional यानि प्रती निध्यात्मक cross-sectional तीसरा है latitude यानि अक्षानसी और चोथा है experimental तो इसको correct answer इसका क्या होना चाहिए देखिए आप जो है आपके पास group of student है वो बिल्कुल सेम बने हुए इस चीज को यहाँ पे ध्यान रखिए कि आप इनी बच्चों में इनी बच्चों पे आप जो भी की ही कोई टेस्ट लगाया है तो इस प्रकार के अध्यान को हम बोलते हैं अनुदायर ध्याने की longitudinal study यह अध्यान बिल्कुल सही है तो अध्यान क्या क्या लाएका longitudinal study longitudinal अध्यान या अनुदायर अध्यान चलिए next question number 12 देखते हैं which of the following is limitation of electric counseling approach अब देखिए अब question difficult होता जा रहा है पेपर अभी तक तो easy लग रहा था अभी difficult लग रहा है question आड़े चर्चे आ रहे है which of the following is the limitation of electric counseling approach निमने में से कौन सी ग्रहण शील परामर्ष दरश्टी कोण electric counseling approach ग्रहण सील परामर्ष दरश्टी कोण की सीमा है ग्रहण सी ग्रहण सील परामर्ष दरश्टी कोण electric counseling approach तो एक प्रकार की counseling approach है जिसको हम electric eclectic और यहाँ पर eclectic लिखा हुआ है eclective counseling approach बोलते हैं इसमें spelling में भी देखिए मैंने elective बोला उसको eclective कर लिजी तो इसमें कौन सा ही आपको बताना है फस्ट है requires highly skilled counselors to handle dynamic feature of this counseling approach इस परामर्ष दरश्टी कोण की गत्यापस्तमक विशेषता को नियंतरित करने के लिए अधिक कुशल परामर्ष दाताओं की आवशक्ता होती है ओके eclectic में अच्छे परामर्ष दाताओं की आवशक्ता होती है क्यों होती है डानेमिक फीचर को handle करने के लिए कि इसमें जो आपको limitation बतानी है कि इसकी problem क्या है कि इस elective counseling approach में कौशा जो part है वो problem करेगा यह आपको बताना है कुशल परमर्ष दाताओं की अविश्थक्ता अत्यधिक प्रभावी व्याहारिक द्रिष्टी कौन और परामर्ष के अधिक लक्ष और समनवी द्रिष्टी कौन तो मुझे इसमें लग रहा है कि इसका answer जो होना चाहिए one होना चाहिए इसमें ऐसा लग रहा है कि कोई बहुत अच्छी वाली टेक्नीक है और इसमें जो है skilled counselor की जरूरत पड़ेगी हमको जो कि इसके dynamic feature को dynamic feature को control कर सके जो इसके dynamic feature को handle कर सके तो यह इसकी problem दिखने चाहिए बाकी तीन चीज़ें इसकी problem समझ में नहीं आ रही है इसका correct answer चेक करते हैं क्या है requires highly skilled counselors to handle dynamic feature of counseling approach मतलब इसमें जो है मैं skilled counselors की जरूरत पड़ेगी question number 13 देखते है question number 13 क्या है question number 13 पड़ेगे which of the following is the best way of teacher can guide the children without special with special needs in a school education जो विशेस जरूरत वाले बच्चे हैं जो विशेस आवशक्ता वाले बच्चे हैं उनको किस तरीके से पढ़ाया जाए कि सिक्षक जो है विद्याली इस इसक्षा में उनको मारदर्शन कर सकता है कौन से सिक्षा से उनको मारदर्शन कर सकता है first है give higher challenging task अधिक चुनौती पूर्ण कार देना give more test अधिक परिच्चन देना providing support and tips support और सही होगर सुझाओ देना provide more homework और उनको homework देना तो ये जो सवाल है बहुत ही सरल सवाल समझ में आ रहा है higher challenging task वैसे ही बिचार है कि सारे special need वाले हैं आप बरबाद कर दो higher challenging देकर के अधिक परिच्चन देना नहीं more test देने वाली बात नहीं है आपको उन पर काम करना उनको क्योंकि वे special children है इसलिए आपको wishes need वाले हैं okay special need वाले हैं इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा इनको provide support and tips yes बिल्कुल सही अपना अंसर providing support and tips next question question number 14 question number 14 है which of the following is an example of lower order need in Mosulow which of the following is an example of lower order need in Mosulow ठीक ना lower order need in Mosulow which of the following is an example of lower order need in Mosulow hierarchy needs okay इसमें मतलब Mosulow की कोई hierarchy needs है कि Mosulow की कोई जरूरत है उनके पदानुक्रम डेवलप किये गए हैं उसमें से आपको बताना है कि इसमें निचले लेवल की मांग कौन सी है okay निम्न में से कौन सा Mosulow की आपसक्ताओं के पदानुक्रम में निम्नतम आवशक्ता को एक उधारण है okay तो Mosulow की जो need बताई गई हैं उसमें से निचले लेवल की आवशक्ता कौन है ये बताना है आपको तो आपको option दिये गए हैं पहला निचले लेवल की आवशक्ता मतलब कि उतना ज़्यादा वो उपर नहीं आती है निट्स में कि बहुत ज़्यादा जरूरत है इसका पहला है सम्मान की आवशक्ता self actualization आत्म बोध की आवशक्ता safety needs सुरक्षा की आवशक्ता love and belongings needs मतलब प्यारवा अपने पन की आवशक्ता है अगर आपने मौसलों की आवशक्ताओं का पदानुकरम पढ़ा है तो आप से ये question बन जाएगा अगर आपने मौसलों की थियोरी पढ़कर के आए है कि मौसलों की थियोरी क्या थी तो जो मौसलो की थियोरी थी वो क्या कहती है कि सम्मान की आवशक्ता आत्मबूद, सुरक्षा और प्यारवा अपने पन की तो देखें मौसलो की थियोरी उतनी बहतर मुझे भी नहीं आती है बट यदि मैं यहाँ पर एजुकेटर बात करूँ कि एजुकेटर बात करूँ कि साइकलोजीकली देखें मेरे को यदि एक बच्चे की बात करूँ तो सम्मान कहीं न कहीं आता है आत्मबूद कहीं न कहीं आता है प्यारवा अपना पना आता है बट सुरक्षा की आवशक्ता मुझे in the case सही नहीं लग रहा है सुरक्षा की बात यहां पर क्योंकि मनोविज्ञान से जुड़ी ही बात है तो बिल्कुल सही अंसर है सबसे निचले में आता है सेफटी निट्स मतलब सुरक्षा की आवशक्ता चली कॉस्चन नमर 15 की बात करते हैं हाफ कॉस्चन पर आ चुके हैं कॉस्चन नमर 15 क्या है विच अमंग दा फॉलुविंग टाइपस ऑफ इंटेलिजेंस वूड बी दमोस्ट यूज वैं ट्राइंग टू नेविगेट थू ट्राफिक ओकी जब याता याद के माध्यम से नेविगेट करने की कोशिश करते समय क्या किया जाएगा मतलब कि आप स्कूटर चला रहे हैं तो इसमें से आपको कौन सी बुद्धी का इस्तमाल करना पड़ेगा आप स्कूटर से एक महले से दूसरे महले जा रहे हैं तो इसमें से आपको कौन सी बुद्धी का इस्तमाल करना पड़ेगा, प्राकृतिक वादी बुद्धी यानिके नैचुरल इस इंटेलिजेंस, इस पैटिकल नहीं लिखा है, इस पैटिल इंटेलिजेंस मतलब इस्थानीक बुद्धी, अंतरव्यक्तिक बुद्धी, इंटर दूसरे आदमी से आप नहीं मिल रहे हैं कोई अंतरवेक्ति कि यहां पर इंटरपरसनल आप अपने एस्पेक्ट ओपन करोगे बात करती है नैचरल एलास्टिक और दूसरा है इस्पैटिकल याने स्थानिय बुद्धी तो क्या होना चाहिए इसका अंसर सूची जरासा इसका अंसर होना चाहिए टू इस्थानिय बुद्धी ओकी बिल्कुल सही जवाब है इस्थानिक बुद्धी होना चाहिए मुझे लग रहा है चली देखते हैं exactly बिल्कुल सही जवाब है इस्पैटियल इंटेलिजंस जो है वो डेसाइट करवाती है कि आप किस रास्ते पे जात स्थानिक बुद्धी के आपको जनकारी कितनी है चलिए अगला क्वेशन एचाइल रिसीव स्टार फॉर एवरी करेक्ट मार्स एवरी करेक्ट आंसर शी गेट्स अगर एक बच्ची है कोई बच्ची है उसको सही उत्तर के लिए एक स्टार मिलता है ओके किस सुद्रण ही करना उस बच्ची के लिए कौन सा रिफॉर रिफॉर्समेंट आप यूज़ कर रहे हैं क्योंकि सही करती है उत्तर में तो उसको आप एक स्टार दे देते हो तो इसमें से आपको बताना है कि वैन वाट रिफॉर्मेंट शेडूल बिंग यूज़ मतलब कि सुद्रण ही करना अन सुची का कौन सा इस्तमाल कर रहे हो चलिए अगला फस्ट है अप्शन वेरियेबल रेशियो रिफॉर्मेंट शेडूल यानि की परवर्त नहीं अनुपात सुद्रण ही करना अनुची दूसरा है एंट एंट इंटर्मिटेंट रिफॉर्समेंट सेडूल मतलब अंत्राइक सुद्रण ही करना अनुची पार्शियल रिफॉर्समेंट मतलब आंशिक एंट फिक्स रेशियो रिफॉर्समेंट मतलब की निश्चित अनुपात सुद्रण ही करना अनुची तो भाई रेखिए बिलकुल क्लियर है कि कुछ भी करोगे तुमको एक ही स्टार मिलेगा दो स् मुझे लग रहा है इसका अंसर 4 होना चाहिए Fixed Ratio Reinforcement मतलब कि निश्चित अनुपाद सुद्रण अनुसूची का इस्तमाल किया जा रहा है यहाँ पर ओके यहाँ पर एक Fixed Ratio Reinforcement Schedule का इस्तमाल किया जा रहा है चलिए आंसर देखते हैं पिलकुल सही है Fixed Ratio Reinforcement Schedule तो इसमें भी मिलते हैं आपको एक मार्क्स अगला सवाल करते हैं कि One of the characteristics feature of the constructivist constructivist unit of study मतलब कि आपको एक तरीके से रचनात्मकता का सिधान जो है यह जो रचनावादी लोग है वो कौन सा एक इसकी विशेषता मानते हैं One of the characteristics feature of a constructivist unit of study एक रचनात्मकता वाद इकाई की विशेषता अध्यन की एक रचनात्मकता वाद इकाई की विशेषता यह है की यह है की इसकी शुरुवात इससे होती ही कि बच्चे पाठ के लिए एक प्रभावी प्रस्थान बिंदू के रूप में क्या जानते हैं मतलब इस तार्ट विद चिल्रन नो अज एफेक्टिव डिपार्चर पॉइंट फॉर दे लेस्ट सिकेंड टेस्ट असाइनमेंट आर इंड अर्ट इससिंग दा लोगर ओर तिंगिंग इस्किल जाच टेस्ट और नियर कार्ट याने असाइनमेंट का उद्देश केवल निम्न इस्त्री सोच कोशल का आकलन करना होता है तीसरा इट प्रफोगेट इट शोशली थूँ टीचर इंस्ट्रक्शन यह पूर्ट पूर्टा सिक्षा के निरदेश माध्यमों से निरदेश के माध्यम से प्रचारित किया जाता है और आस्किंग क्वेश्चन इस डिसकरेज इन लर्नी प्रोसेस प्रफोगेट में पूछना अधिगम की प्रक्रिया को हातोत साहित करता है रचनात्मक्तावाद की हम बात कर रहे हैं कि रचनात्मक्तावाद इकाई की विशेष्टा कौन सी है रचनात्मक्तावाद मतलब की constructivist unit of study आपको constructivist unit of study रचनात्मक्तावाद इकाई अध्यान की रचनात्मक्तावाद इकाई की एक विश्यस्ताइब बतानी है चलिए दिखे तो इसमें मुझे पता नहीं है कि क्या करेक्टरिस्टिक्स फीचर है इसकी शुरुवाद जो होती है इससे होती है कि बच्चे पाट के लिए एक प्रभावी प्रस्थान बिंदू के रूप में क्या जानते हैं कि मतलब फाइनली आपने पढ़ लिया तो आप एक चैप्टर से कंस्ट्रक्टिविजम मतलब क्या आपने जाना कि ये चैप्टर एड़ एड़ एंड ये तक्ति हुआ कथा कहानी चलती रही मगर फाइनली कंक्लूजन जो है उसका प्रस्थान बिंदू कहा जा रहा है मतलब जो पॉइंट लेसन है उसका डेपार्चर पॉइंट क्या है सोकी सीरी एक बात क्या है ये इसमें पूछा जाता है reading skills can be developed by पठन कोशन को इस तरीके से उपयोग बढ़ाया जा सकता है पहला उत्तर लिख करके word game खेल करके quiz करके focusing on the word on the text part में शब्दों के उपयोग पर ध्यान केंदरत करके and शब्दा वली doing vocabulary exercise मैंने शब्दा वली को अभ्यास करके चलिए बताइए कि सबसे बढ़िया तरीके से आप जो है reading skill को कैसे आप बढ़िया तरीके से बढ़ा सकते है reading skill को okay reading skill को कैसे बढ़ा सकते देखिए उत्तर लिखना है तो लिखने की बाद reading skill में तो आएगी नहीं यह राइटिंग skill का कमाने world game खेलना quiz करना word game खेलना, quiz करना तो जब आप quiz कर रहे हो तो बोल रहे हो तो उसमें read का कुछ नहीं है speaking है आपकी तो ये भी ज़्यादातर मेरे को बहतर समझ में नहीं रहा है doing vocabulary exercise तो एक ये भी सही है and focusing on the word text ये भी सही है तो word को focus करना क्योंकि आप reading की बात कर रहे है और reading में जो है आपको बोलना इसपस्ट आना चाहिए उनके pronunciation बहुत बलकुल सही होने चाहिए और आप तभी कर पाओगे जब आपका ध्यान जो होगा पाठ के शब्दों पर केंद्रत रहेगा तो 3 और 4 में से मुझे correct answer 3 लग रहा है let's see so answer correct है focusing on the word we use on the text exactly चलिए next question की बात करते है अगला question है कि असमर्थता irrespective of the kind of impairment all children is capable of किसी भी असमर्थता के बावजूद बच्चे निम्न में सक्षम होते हैं चलने में, सुनने में learning करने में, देखने में, सीखने में तो भाई बिलकुल समझ में आ रहा है बिलकुल focus वाला question है एक number हर कोई लूट के ले गया होगा इसमें answer है learning भाई अंधा भी सीखता है कोई भी बच्चा कैसा भी हो उसके साब कैसी भी disability हो बड़ उसका दिमाग काम करता है तो वो क्या होता सीखता है चली, next question है question number 20 question number 20 what are inborn patterns in the behavior of that are biological determined also called okay, मतलब की व्योहार के जन्म जात pattern जो जीव विग्यान के अनुसाद निर्धारित होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है व्योहार के जन्म जात pattern मतलब बच्चे के अंदर जो व्योहार के जन्म जात pattern होते हैं जो उसके अनुवांशिकी से उसके अंदर आते जाते हैं ओके वो जन्म जात pattern क्या कहा जाता है जो जीव विग्यान के अनुसाद निर्धारित होते हैं उनको क्या कहते हैं आईडी पहचान ड्राइव ओके इंस्ट्रक्शन इंस्टिंक्स सहज ग्यान एंड इंटेलिजन्स बुद्धी मत्ता तो जन्म जात pattern जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं व्योहार के जन्म जात pattern देखी मैं बात यहां पर किसकी बात कर रहा हूँ pattern in behavior है yes pattern in behavior व्योहार के जन्म जात pattern है यह क्या कहलाएंगे व्योहार के जन्म जात pattern क्या कहलाएंगे the inborn patterns of behavior inborn patterns of behavior तो behavior के inborn patterns क्या कहलाएंगे ID, drives, instincts or you can say intelligence चली तो याद करने वाला question है जो चन्वजाद pattern होते हैं वो instincts कहलाते है question number 21 करेंगे question number 21 क्या कह रहा है what are the symptoms of the post-traumatic stress disorder in children post-traumatic stress disorder आगात तनाव विकार के लख्षण क्या है आगात तनाव विकार के लख्षण क्या है बच्चो में पस्च आगात तनाव विकार के लख्षण क्या है okay what are the symptoms of post-traumatic stress disorder in children first avoiding places or people associated with the event गटना से जुड़े इस्थानों या लोगों से बचाना having to think or to think about or say something over and over बार-बार कहने कुछ कहने या उसके बारे में सोचना third third है not have an interest in other people at all दूसरों में बिल्कुल भी रुचीना होना and fourth है दूसरों से नाराज होना तो आपको बताना है कि post-traumatic stress disorder के बच्चों में symptoms क्या होते हैं post-traumatic symptoms disorder जिसे हिंदीम कहते हैं हम पश्च आगा तनाव विकार के क्या लक्षण है ओके तो एक तरीके का disorder है इसकी जानकारी देखते हैं क्या होगा इसका अंसर मुझे नहीं पता इसका अंसर क्या है तो इसका अंसर है avoiding places और people associated with the event मतलब कि वहाँ पर जो घटना होई है वहाँ पर लोगों से बचना चलिए next question number 22 करते है तो इसमें से कौन सा सिद्धान्त ये प्रसुत करता है कि वकास उन चीजों पर निर्भर करता है जो जीम के माध्यम से वन्शानुगत है मतलब इसमें से कौन सा सिद्धान्त ये कहता है कि जो हमारे विकास होता है वो एक तरीके से genetically असर करता है हमारे वन्शाजों से ले करके transfer हुआ करता है तो options है a deterministic theory एक नियतिवाद सिद्धान्त second a social theory एक समाजिक सिद्धान्त fourth a nature theory एक प्राकृतिक सिद्धान्त and fifth a nurture theory nature है उपर और नीचे है nurture एक पालन पोशन सिद्धान्त तो कौन सा सिद्धान्त कहता है कि विकास उन चीजों पर निर्भर करता है जो जीन के माध्यम से वनशाकत है चली इसका आंसर मुझे नहीं आता है देखते हैं इसका सही आंसर क्या है तो इसका आंसर है एक प्राकरतिक सिद्धान्त मतलब की एक natural nature theory लिख लीजिए तो ये जो बात है ये प्राकरतिक सिद्धान्त में आता है थोड़ा दिमाग लगाते हैं इसका आंसर हम दे सकते थे क्योंकि ये प्रकरती से related है कि विकास उन चीज़ों पंदरभा करता है जो जीन के माध्यम से वन्शागत है तो exactly यह depend भी करता है और यह nature पर depend करता है So this is called nature theory Next question What type of thinking associated with creativity? Creativity का मतलब क्या है? बहुत ही famous question है भाई Creativity का मतलब होता है बच्चे का एक ही चीज़ को कई तरीके से सोचना Okay, तो convergent अभी सारी बिलकुल नहीं है Divergent thinking बिलकुल सही है Okay, insightful thinking अंतरजस्टी सोच यह भी नहीं वानूँगा मैं And transductive याने पारमर्थिक सोच Okay, transductive thinking तो correct इसका answer क्या है? इसका correct answer है इसका correct answer है होना चाहिए Divergent thinking तो कहीं पर भी आपकी जो creativity की बात होती है तो वहाँ पर divergent thinking की बात होनी चाहिए और बिलकुल भी जवाब भी हमारा बिलकुल सही है चली, next question की बात करते हैं अगला question की वू walk, introduce the theory of universal grammar language in development Woon, introduce the Theory of Universal Grammar in Languageào in Languageào in Languageào development. भाशा के विकास में Universal Grammar के सिधान को किस ने पेश किया था लीजे भई भाशाई का विकास आगया है, तो भाशा के विकास में Universal Grammar Language में यह रटने वाला question है, आप लोगों ने यदि याद किया है, तो याद होगा आप लोगों को कि theory of universal grammar किस ने develop की थी, language के development में, तो PRJ ने नहीं की थी, Vygotsky ने नहीं की थी, Skinner ने नहीं करी थी, Chomsky ने add की थी, grammatical development, grammar in language development, okay, theory of universal grammar, तो correct answer इसका बिल्कुल सही, Chomsky ही है, अगला question है, intelligence is a product of both, this and environment, बुद्धी मत्ता जो है किन चीजों का एक product है, किन चीजों का उत्पाद है, दोनों को बुद्धी मत्ता, मतलब intelligence आपके अंदर जो आती हो, किसका उत्पाद है, environment का तो है ही, मतलब कि आपके वातावरान का तो है ही, साथी साथ किसका है, options है, संस्क संस्कृति, समुदाय, अनुवानशिक्ता, एंड समाज, intelligence, देखे, तो मनोविज्ञान के अनुसार जो यहाँ पर सबसे पावरफुल हो रहा है, intelligence जो होती है, heredity से भी आती है, मतलब कि जो आपकी बुद्धि मत्ता है, वो heredity से भी आती है, transit होती है, तो इसका आंसर होन चाहिए, heredity याने की अनुवानशिक्ता, बिल्कुल सही, अनुवानशिक्ता ही इसका सही जवाब है, question number 26 की बात कर रहे है, content number 26, the Minnesota paper from board test is a test which measure once, Minnesota paper form परिच्ण, एक परिच्ण है, जो की किसी की किस चीज को नापता है, Minnesota test, Minnesota paper form, board test, Minnesota paper form, board test, किस चीज को नापता है, option verbal reasoning, योगता, व्यक्तित्व, अंग्रेजी को सल, तो देखे, Minnesota test जो है, किस चीज को नापता है, यह एक रटने वाला question है, जो Minnesota test होता है, वो आपके aptitude को नापता है, किसी विसेश चेतर में, aptitude, okay, correct answer, aptitude ही है, next question, A student is asked to find different method of evaluate the pi, pi की अलग-अलग value को निकालने के लिए, मुल्यांकर करने के लिए, एक बच्चे को अलग-अलग विधी प्रणाली, भिन भिन प्रणाली, ग्यात करने को कहा जाता है, इसमें जो है, कौन सा operation लगेगा, बच्चे की कौन सी चमता समझ में आएगी, चलिए, तो देखें, यहाँ पर एक ही प्रणाली है, और एक ही प्रणाली को अलग-अलग तरीके से बात की गई है, तो साब देख रहा है, यहाँ पर divergent thinking की बात हो रही है, तो इसका answer C होना च चिंतन, बिल्कुल सही जवाब है, बहुत अच्छा question है, ऐसे question आने चाहिए और आते भी हैं, ओके तो यह है अब सारी चिंतन, next question, classical conditioning was developed by, classical conditioning was developed by, classical conditioning जो है, प्रानुकूलन या सास्त्री अनुबंधन इन में से किसके द्वारा विक्सित किया गया है, classical conditioning जो की बहुत मशूर है, okay, classical conditioning का आपको याद होगा, experiment, कुत्ते वाला experiment जो था, घंटी बजाने वाला, okay, तो classical conditioning का जो सिद्धान थे, शास्त्री अनुबंधन या चिर प्रतिष्ठित प्रानुकूलन भी उसे कहते हैं, किस ने डेवलप किया, अलबर्ड बंदूरा, पावलाव, कोहुलर, पिया है, question number 29 कहते है, selecting specific stimuli through sensation of a characteristics, through sensation is a characteristics of, okay, समवेधना के माध्यम से विशेष उदीपन का चैन करने का अभी लगच्छड है, selecting specific stimuli, selecting specific stimuli through sensation is a characteristics of, समवेधना के माध्यम से विशेष उदीपन को चैन करने का अभी लगच्छण है, पहला, attention, दूसरा, critical thinking, गहन चिंतन, तीसरा, concept, and फिर है, बोध, यानि की, perception, चलिए, select specific stimuli through sensation of a sensation is a characteristics of, समवेधना के माध्यम से विशेष उदीपन का चैन करने का अभी लगच्छण, समवेधना के माध्यम से विशेष उदीपन के चैन करने का अभी लगच्छण क्या कहलाता है, तो देखना पड़ेगा, इसकी जानकारी मुझे नहीं है, तो किसका correct answer है perception याने की बोध, ऐसे questions को लिख लीजिए, otherwise इसमें 0 मिल जाएगा, यह थोड़े से रटने वाले कहीं न कहीं question है, okay, तो समवेधना के माध्यम से विशिस्ट उद्धीपन का चैन करने का आभी लक्षान जो है बोध कहलाता है, last question देखेंगे, question number 30, animism is the belief that everything that exists has some kind of conciseness, okay, which of the following does not describe the idea of animism in the children of the pre-official stage of development, सरवात्मबाद यह विश्वास है कि जो भी कुछ मौझूद है, उसमें किसी प्रकार की चेतना है, निमलिखित में क्या विकास के पूर्व परिचालन इस तर पर बच्चों में सरवात्मबाद के विचार का वर्णन नहीं करता है, इसमें से कौन सा statement है, जो animism का support नहीं करत है, सरवात्मबाद क्या कहता है, सरवात्मबाद क्या कहता है, जो भी कुछ दुनिया में हैं, उसमें कुछ ना कुछ एक तरीके से चेतना है, उसमें किसी ना किसी प्रकार की consciousness है, उसमें किसी प्रकार की consciousness है, उसमें किसी प्रकार की consciousness है, उसमें से कौन सा है, जो का विचार नहीं है, आपको बताना है, एक बच्चा जो कुरसी को टकराते हूँ अपने पैर को चोट पहुचाता है और खुशी से सरारती कुरसी को धकेल देता है, तो यह तो बिल्कुल यहाँ पे सरवातनबाद डेवलप हो रहा है, मतलब वो सूचता है कि कुरसी ने मेरे क कुमारा, okay, second, fancy dress प्रतियोगीता के लिए एक बच्चा fireman के लिए तयार होता है, a child dress up fireman for a fancy dress competition, next, a high mountain will be thought as old, एक उचे परवत को पुराना माना जाए, ठीक है, and a car won't start will be a described being tried or ill, एक कार जिसे नहीं start किया जा रहा है, उसे ठका हुआ या बिमार बताया जाए, तो यहाँ पर एक तरीके का आपको खुद लगाना है, दिमाख लगाए कि जो कुछ भी मौजूद है, उसमें किसी प्रकार की चेतना मौजूद है, कहीं न कहीं से relate करिए, और इसमें आपको बताना है कि कौन सा सरवातमबाद को शो नहीं करता है, तो पहला वाला तो शो करता है, दूसरा वाला जो उचा परवत है, उसे पुराना माना जा रहा है, बहुत पुराना है, वो कि मतलब यह पहले से ही जिंदा रहता है, पहले से ही रहा होगा, तो यह भी मुझे लग रह ग्रार को जो स्टार्ट नहीं की गई है उसमें परिकल्पना की गई है एक व्यक्ति की कि यो बहुत थका हुआ है वर्ट फायर में में ऐसी कोई चीज नहीं है तो इसका अंसर जहां तक पॉइंट नबर टू होना चαहिए exactly point number 2 ही इसका answer है ओके दोस्तों तो ये थे आज हमारे pedagogy section के 30 questions और हमारे channel को जिसका नाम है telegram पे let's achieve उसको आप लोग जल्दी से subscribe कर लेजे उसको join कर लेजे इसकी link हम description में आपको दे रहे हैं ओके तो ये pedagogy के भी चल रहे हैं और ये हमारे जो topic जो मैंने आपको बताया AWS exam के लिए and especially grade 3 के exam के लिए बहुत ज़्यादा important है इनकी तयारी आप लोग अच्छे से करिए और इस तरीके के question आएंगे pedagogical section जो है दो तरीके का होता है एक तो आपको याद करना पड़ता है उस पे कोई आपकी help नहीं कर सकता है और एक जिसके आप concept बना सकते हैं कोई कितना भी कुछ कहे जहां याद करने वाली बात है वहाँ पे concept आपके काम में नहीं करेंगे जैसे पावलाव की थियोरी classical conditioning थियोरी पावलाव की है तो पावलाव की रहेगी आपको याद करनी पड़ेगी ओके और पाकी पढ़ते रहेगे चलिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार